Question question says 2011 का सवाल है। It says a body is moving velocity 30 metre per second towards east. After 10 second its velocity becomes 40 metre per second towards north. Average acceleration हमें बताना है। ऑप्शन दिए हुए हैं 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर या 7 या फिर अंडर रूट सेवन या फिर 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। सिंपल सवाल है वेक्टर्स का। एंड इट सेज कि हमारी बॉडी जो है पहले 30 इनिशियल वेलोसिटी जो है 30 मीटर पर सेकेंड east की तरफ है और 10 सेकेंड बाद हमने नोटिस किया कि इसकी वेलोसिटी 40 मीटर पर सेकेंड नॉर्थ की तरफ है। सो इसकी वेलोसिटी आपकी इधर हो गई 40 मीटर पर सेकेंड नॉर्थ डायरेक्शन में। नाउ ऐसे सवालों को मैं हमेशा ये सजेस्ट करता हूँ कि हमेशा वेक्टर फॉर्म में करना चाहिए। सो इनिशियल वेलोसिटी हम लिख सकते हैं कि इनिशियल वेलोसिटी है इस 30 आई कैप, फाइनल वेलोसिटी को हम लिख सकते हैं 40 J cap. Now delta V जो है आपका चेंज इन वेलोसिटी, उसको जब हम टाइम से डिवाइड करेंगे तो एक्सेलरेशन आ जाएगा। पहले देख लेते हैं डेल्टा वी की वैल्यू क्या है। So delta V will be equal to final velocity minus initial velocity. So this will be final velocity is forty J cap minus आपकी initial velocity thirty I cap. So आपका डेल्टा वी जो है वो आ गया minus thirty I I cap plus forty J cap. यह हो गई हमारी वेलोसिटी। हमें यहाँ पे बताना है एवरेज एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड। सो इसका एवरेज एक्सेलरेशन का magnitude will be equal to delta V का magnitude divided by delta T. Delta T हमें पता है यहाँ पे 10 सेकंड दिया हुआ है। सो डेल्टा वी का मैग्नीट्यूड हम लिख सकते हैं। So this will be equal to under root of 30 square plus 40 का square divide by 10। Under root 30 square plus 40 square जब हम करेंगे, अंडर रूट लेंगे, so it will come out to be 50। So it will be 50 divide by 10 यानी कि 5 metre per second square. So which means option number D 5 metre per second square will be the correct answer for this particular problem.